Hi Guys, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। गाइस, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि Diksha_app के माध्यम से निष्ठा की ट्रेनिंग कराई जा रही है और अभी सभी शिक्षकों को 30 अक्टूबर तक प्रथम मॉड्यूल को कंप्लीट करना है और इस मॉड्यूल में कुल तीन चैप्टर पढ़ने हैं। सबसे पहला है पाठचर्या और समावेशी कक्षा, दूसरा है विद्यालय में स्वास्थ्य और कल्याण और तीसरा है स्वस्थ विद्यालय परिवेश निर्मित करने के लिए व्यक्तिगत सामाजिक योग्यता विकसित करना। तो इस चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद लास्ट में आपसे 10 प्रश्न किया जा रहा है, जिसमें से आपको कम से कम 8 प्रश्नों का सही सही जवाब देना अति आवश्यक है। यदि आप कम प्रश्नों का जवाब देते हैं तो आपका सर्टिफिकेट इनवैलिड हो सकता है। तो आप कोशिश करें कि सभी प्रश्नों का सही सही जवाब दे पाएँ। तो मैं पहले प्रथम चैप्टर के दसों प्रश्नों का जवाब दे चुका हूं और आपको वीडियो प्रोवाइड भी कर चुका हूं। तो आज मैं हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे दूसरे चैप्टर से संबंधित उन दसों प्रश्नों का उत्तर जो पूछा जा रहा है, जो पूछा जा रहा है उन सारे प्रश्नों को आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए हम लोग ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करते हैं, देख लेते हैं कि वे कौन-कौन से 10 प्रश्न हैं जो विद्यालय में स्वास्थ्य और कल्याण से संबंधित हैं और चैप्टर के अंत में पूछा जा रहा है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, मुख्यतः घरेलू हिंसा कहाँ होती है? मुख्यतः घरेलू हिंसा कहाँ होती है? ऑप्शन दिया गया है गरीब परिवार में, दूसरा कुलीन परिवार में, तीसरा ऊपर के दोनों में और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर होगा ऊपर के दोनों में, क्योंकि हिंसा गरीब परिवार में भी हो सकता है और कुलीन परिवार में भी हो सकता है। और तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, ऊपर के दोनों। अगला क्वेश्चन है, इस आसन को पहचानिए। यहाँ एक आसन दिखाया गया है, आपको इस आसन का नाम बताना है, यह कौन सा आसन है। यहाँ ऑप्शन दिया गया है भुजंगासन, दूसरा शलभासन, तीसरा धनुरासन और चौथा मकरासन। तो ये जो आसन जो दिया गया है वह भुजंगासन है, ये भुजा के सहायता से किया जा रहा है, इसका नाम है भुजंगासन। ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 सही है। अगला क्वेश्चन है, सभी भावनाएं डैश होनी चाहिए। आपको बताना है कि सभी भावनाएं कैसी होनी चाहिए। तो ऑप्शन दिया गया है व्यक्त की जानी चाहिए, दबा दी जानी चाहिए, अच्छे भाव छुपाने एवं बुरे भाव व्यक्त करनी चाहिए और चौथा है बुरे भाव छुपाने एवं अच्छे भाव व्यक्त करने चाहिए। तो याद रहे जो भी भावना हो उसे व्यक्त की जानी चाहिए। तो आपको ऑप्शन नंबर 1 सही करना होगा, यानी ऑप्शन 1 सही है, सभी भावनाएं बतानी चाहिए।
अगला है, किस आसन में बाहें ऊपर की ओर और खींची होती है? किस आसन में बाहें ऊपर की ओर खींची होती है? ऑप्शन दिया गया है हस्तोत्तासन, दूसरा शलभासन, तीसरा धनुरासन और चौथा मकरासन। तो याद रहे हस्तोत्तासन में बाहें ऊपर की ओर खींची होती है और तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, संतुलित आहार से क्या तात्पर्य है? संतुलित आहार से आप क्या समझते हैं? तो ऑप्शन दिया गया उचित अनुपात में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन का समावेश। दूसरा है वसा और कार्बोहाइड्रेट का समावेश। तीसरा है विटामिन और खनिज। चौथा है वसा और कार्बोहाइड्रेट। तो याद रहे संतुलित आहार उसे कहा जाता है जिसमें उचित मात्रा में प्रोटीन हो, कार्बोहाइड्रेट हो, वसा हो और विटामिन शामिल हो। और तो आपका ऑप्शन नंबर एक सही है। अगला क्वेश्चन है, स्कूल सुरक्षा और स्वच्छता में क्या नहीं आता है? स्कूल सुरक्षा और स्वच्छता में क्या नहीं आता है? ऑप्शन दिए गए पीने का पानी और भूकंप। लेकिन याद रहे स्कूल सुरक्षा में पीने के पानी आता है। दूसरा अपर्याप्त स्वच्छता, अपर्याप्त स्वच्छता सुविधा और सड़क सुरक्षा, तो सड़क सुरक्षा भी होनी चाहिए। और तीसरा है सांपों और किसी भी अन्य कीटों द्वारा परिसर पर आक्रमण, टूटी हुई या, हुई या कोई बाउंड्री नहीं होना चाहिए। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। ऑप्शन नंबर आपका सी सही है। अगला क्वेश्चन है, स्कूल सुरक्षा और स्वच्छता में क्या नहीं आता है? ऑप्शन दिए गए पीने का पानी और भूकंप, दूसरा अपर्याप्त स्वच्छता सुविधा और सड़क सुरक्षा, तीसरा सर्पों और किसी भी अन्य कीटों द्वारा परिसर पर आक्रमण, टूटी हुई या कोई बाउंड्री नहीं होना, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, इनमें से कोई नहीं। अगला है, शारीरिक स्वास्थ्य में क्या नहीं आता है? शारीरिक स्वास्थ्य में क्या नहीं आता है? व्यायाम, योग, टीवी पर व्यायाम देखना, घरेलू शारीरिक गतिविधियां। तो याद रहे शारीरिक स्वास्थ्य में टीवी पर व्यायाम देखना यह नहीं आता है। ऑप्शन सी सही है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन दिए गए हमारे शरीर में परिवर्तन प्राकृतिक, सामान्य और स्वस्थ होते हैं। दूसरा है बच्चों के बीच सभी परिवर्तन एक ही समय में होते हैं। तीसरा, शरीर शारीरिक परिवर्तन हमेशा मानसिक सामाजिक परिवर्तनों से पहले होते हैं। चौथा, बच्चे कभी तनाव महसूस नहीं करते हैं। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर एक सही है, हमारे शरीर में परिवर्तन प्राकृतिक, सामान्य और स्वस्थ होते हैं। तो नंबर एक आपका सही है ऑप्शन। अगला है, शारीरिक शिक्षा में किनका समेकन किया जा सकता है? शारीरिक शिक्षा में किनका समेकन किया जा सकता है? ऑप्शन दिए गए हैं केवल विज्ञान और सामाजिक विज्ञान को, दूसरा केवल भाषा और विज्ञान को, तीसरा अतिरिक्त पाठ्यक्रम गतिविधियां को, और चौथा ऑप्शन है इनमें सभी। तो आपका आंसर होगा इनमें सभी।
अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट, गैजेट और मीडिया के सुरक्षित उपयोग में क्या-क्या शामिल है? इंटरनेट, गैजेट और मीडिया के सुरक्षित उपयोग में क्या-क्या शामिल है? ऑप्शन है साइबर बदमाशी, बुलेटिन, दूसरा अजनबियों के साथ व्यक्तिगत विवरण साझा करना, तीसरा सोशल मीडिया पर व्यक्तिगत विवरण साझा नहीं करना, चौथा सोशल मीडिया पर व्यक्तिगत स्थिति को नियमित रूप से अपडेट करना। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, सोशल मीडिया पर व्यक्तिगत विवरण साझा नहीं करना, यानी आपको कभी अपना व्यक्तिगत विवरण सोशल मीडिया पर नहीं डालना चाहिए। तो ऑप्शन सी सही है। अगला है, चलिए दस क्वेश्चन यहाँ पूरे हो जाते हैं। मैं आपको अगले वीडियो में अगले मॉड्यूल का सारा प्रश्नों का उत्तर बताऊंगा। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।